Hello everyone, स्वागत है आपका दस Dumdaar Roj Bole Jane Wale angrejivakya की Series के पार्ट 64 में। इस Series के हर एक पार्ट में हम बड़े ही काम के 10 Daily Use English Sentences सीखते हैं और उनकी प्रैक्टिस करते हैं बहुत ही कम समय में। बाय द वे गाइस, क्या आपको पता है कि तुमने मेरे मन की बात कह दी, इसको हम English में कैसे बोलते हैं? सोचिए गाइस, इसको हम English में बोलेंगे you spoke my mind. You spoke my mind. तुमने मेरे मन की बात कह दी, मन की बात बोल दी। You spoke my mind. Second sentence is वो बस अभी ऑफिस के लिए निकला है। इसको English में बोलेंगे he has just left for office. He has just left for office. Third sentence is अपने बैग से धूल पोंछ लो, साफ कर लो। इसको English में बोलेंगे wipe the dust off your bag. Wipe the dust off your bag. Wipe off means पोंछ लो, साफ कर लो, और डस्ट मीन्स धूल। अपने बैग से धूल पोंछ लो। Wipe the dust off your bag. Fourth sentence is ये मेरी आखिरी चेतावनी है तुम्हें। इसको English में बोलेंगे this is my final warning to you. This is my final warning to you. या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो this is my last warning to you. This is my last warning to you. Fifth sentence is कसम से मैं झूठ नहीं बोल रहा। I swear I am not lying. I swear I am not lying. कसम से मैं कसम खाता हूँ, मैं झूठ नहीं बोल रहा। I swear I am not lying. Six sentences आज मैं छुट्टी पर हूँ। इसको आप English में दो तरीकों से बोल सकते हो guys. First one is I am on leave today. I am on leave today. And second one is it's my day off today. It's my day off today. आज मेरी छुट्टी है, आज मैं छुट्टी पर हूँ। I am on leave today या फिर it's my day off today. Seven sentences अभी सूरज डूबा नहीं है या फिर अभी सूरज ढला नहीं है। इसको English में बोलेंगे the sun has not set yet. The sun has not set yet. अभी सूरज डूबा नहीं है। The sun has not set yet. Eight sentences ऐसे ही बोलता हूँ मैं या फिर इस तरह से ही बोलता हूँ मैं। इसको English में बोलेंगे that's how I speak. That's how I speak. या फिर आप ऐसे भी बोल सकते हो that's the way I speak. That's the way I speak. ऐसे ही बोलता हूँ मैं, इसी तरह से बोलता हूँ मैं। That's how I speak या फिर that's the way I speak. Nine sentences मेरा नाम मेरी मम्मी ने रखा है। इसको English में बोलेंगे my mother has named me.
My mother has named me. मेरा नाम मेरी मम्मी ने रखा है। My mother has named me. Last sentence of the day is घबराने वाली कोई बात नहीं है। इसको English में बोलेंगे there is nothing to worry about. There is nothing to worry about. घबराने की कोई बात नहीं है, घबराने वाली कोई बात नहीं है। There is nothing to worry about. So guys that's all for today. I hope ये सारे सेंटेंसेस आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहने वाले हैं। इनमें से आपका फेवरेट वाला कौन सा था मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है और आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे कल पार्ट 65 में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।